हेलो दोस्तों नमस्कार, K.P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूं आप स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बाल विकास शिक्षा शास्त्र का थर्टी क्वेश्चन लगाएंगे जो कि CTET परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। वीडियो लाइक करें, ज़्यादा से शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का हम फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। बालक केंद्रित शिक्षा के अंतर्गत क्या सम्मिलित नहीं है? ए है गृह कार्य प्रदान करना, बी है बालक को प्रश्न पूछने के लिए प्रेरित करना, सी है बालक के अनुभव को प्राथमिकता प्रदान करना, डी है बालक की सृजनात्मकता को बढ़ावा देना। तो जैसे कि क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बालक केंद्रित शिक्षा के अंतर्गत क्या सम्मिलित नहीं है। क्वेश्चन नेगेटिव में पूछा गया है कि क्या सम्मिलित नहीं है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे कि यहाँ पे तीन ऑप्शन में पॉजिटिव होंगे और एक नेगेटिव होगा। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग वही आपका आंसर होगा। तो जैसे कि बात करते हैं कि बालक केंद्रित शिक्षा के अंतर्गत क्या सम्मिलित नहीं है, तो जैसे कि नहीं हो जाएगा यहाँ पे हमारा गृह कार्य प्रदान करना बाल केंद्रित शिक्षा के अंतर्गत नहीं आता है, तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बच्चों को सीखने सिखाने की प्रक्रिया के दौरान वे उस कार्य को किस प्रकार से कर रहे हैं इसकी जानकारी इन्हें ए कार्य प्राप्त होने के पश्चात चाहिए, बी है कार्य करते समय सतत रूप से दी जानी चाहिए, सी है कार्य के बीच में एक बार दी जानी चाहिए, डी है इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बच्चों को सीखने सिखाने की प्रक्रिया के दौरान वे उस कार्य को किस प्रकार से कर रहे हैं इसकी जानकारी उन्हें किस कैसे दी जानी चाहिए, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो उसके बात करती है इसकी जानकारी के लिए वह कार्य करते समय सतत रूप से दी जानी चाहिए कि वह किस प्रकार से कार्य कर रही है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते साथ शेयर करें दोस्तों के साथ में। क्वेश्चन देखेंगे, थॉर्नडाइक के व्यक्तित्व के वर्गीकरण का आधार है। ए है शारीरिक गठन और शकल सूरत, डी है रचनात्मकता और मौलिकता, सी है समायोजन और वृद्धि, डी है चिंतन और कल्पना। तो क्वेश्चन पूछा गया कि थॉर्नडाइक के व्यक्तित्व के वर्गीकरण का आधार क्या है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसके बात करते हैं, थॉर्नडाइक जी ने जो व्यक्तित्व के वर्गीकरण का जो आधार बताया है वह चिंतन और कल्पना करना। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता किशोरावस्था की प्रमुख विशेषताओं में से नहीं है? तो ए है कल्पनाशीलता की अधिक्या, बी है संवेगों को अधिक्या, सी है संशय की प्रवृत्ति, डी है तीव्र मानसिक विकास। तो क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता किशोरावस्था की प्रमुख विशेषता नहीं है। क्वेश्चन नेगेटिव में पूछा गया है और CTET में क्वेश्चन इस प्रकार के काफी आते हैं। तो पहले क्वेश्चन को बी केयरफुली पढ़ेंगे कि क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा जा रहा है, उसके अकॉर्डिंग हम आंसर देंगे। तो उसके बात करते हैं तीव्र मानसिक विकास की विशेषता नहीं है, आंसर हमारे यहाँ पे डी हो जाएगा क्योंकि यह विशेषता बाल्यावस्था की होती है। काफी अच्छे से टिक कर देंगे, मगर ये बाल्यावस्था में होती है तो हमारा ये तीव्र मानसिक विकास बाल्यावस्था में होगी और जो कि किशोरावस्था की नहीं है। बाकी तीन अवस्था इसमें होती हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक है। ए संचार के साधन, बी है समवयस्क समूह, डी है अध्यापक, माफ कीजिए सी है, डी है परिपक्वता एवं आयु। तो क्वेश्चन पूछा गया कि अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक व्यक्तिगत क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो उसकी बात करती है अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक जो व्यक्तिगत हैं वह है कि परिपक्वता व आयु, क्योंकि बच्चा किस प्रकार से परिपक्व है या किस प्रकार का लेवल का मानसिक विकास है, उसकी आयु क्या है, उस हिसाब से हम बच्चे को पढ़ाएंगे और उसे सिखाएंगे। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी व्यूह रचना अधिक उपयुक्त है? ए अधिगम अधिकतम बच्चों को सम्मिलित करते हुए कक्षा में चर्चा करना, बी है विद्यार्थियों को सम्मिलित करते हुए अध्यापक द्वारा निर्देशन देना, सी है सहकारी अधिगम तथा पीयर ट्यूरिंग या सहपाठियों द्वारा अनुवीक्षण अनुशिक्षण, डी है अध्यापन के लिए योग्यता आधारित सामूहिकरण। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी व्यूह रचना अधिक उपयुक्त होगी या सही होगी, या क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसके बात करते हैं कि विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए जो कि व्यूह रचना सबसे ज्यादा उपयुक्त होगी वो है सहकारी अधिगम और प्योर ट्यूरिंग, जैसे कि सहपाठियों द्वारा अनुशिक्षण करना, क्योंकि जो बच्चे विशेष आवश्यकता वाले हैं उन्हें जैसे कि आप जैसे कि उन क्लास में क्या करेंगे, ग्रुप स्टडी कराएंगे, तो क्या बच्चा आपसे टीचिंग करते समय या क्लास में पूछते समय थोड़ा झिझक या हेजिटेशन महसूस करेगा, मगर सहपाठियों से या अपने दोस्तों से पूछने में कोई हेजिटेशन उसे नहीं होती है। तो सबसे अच्छा क्वेश्चन आंसर हो जाएगा हमारे यहाँ पे सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, स्पीयरमैन के अनुसार सामान्य कारक होता है। ए जन्मजात व अपरिवर्तनीय, बी है जन्मजात व परिवर्तनीय, सी अर्जित एवं अपरिवर्तनीय, डी अर्जित व परिवर्तनीय। तो क्वेश्चन पूछा गया कि स्पीयरमैन के अनुसार सामान्य जी कारक क्या है, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। तो उसकी बात करते हैं, सामान्य जी कारक है जो कि जन्मजात व अपरिवर्तनीय है, यह कभी चेंज नहीं होता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ में शेयर करें दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो क्वेश्चन देखेंगे, बालक में अपराधी प्रवृत्ति के विकसित होने का मुख्य कारण है। ए परिवार का वातावरण, बी है अनुशासनहीनता, सी है आर्थिक अभाव, डी है दोषारोपण या दोषपूर्ण पाठ्यक्रम। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बालक में अपराधी प्रवृत्ति विकसित होने का प्रमुख कारण क्या है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसकी बात करती है कि बालक में अपराधी प्रवृत्ति विकसित होने का सबसे ज्यादा कारण है परिवार का एनवायरनमेंट या वातावरण। जिस प्रकार से परिवार में क्लेश हो या जिस प्रकार से वहाँ के पेरेंट्स या जो भी क्रिएटिविटी हो रही होंगी या प्रतिक्रिया हो रही होंगी तो बच्चे पे उसका इफेक्ट जरूर पड़ता है। तो इसके अकॉर्डिंग परिवार का वातावरण सबसे बेस्ट होता है। तो इसलिए हमारे यहाँ पे मानसिक अपराधी या बाल अपराधी जो बच्चे उत्पन्न होते हैं वो परिवार का वातावरण उसमें बहुत ज़्यादा रोल निभाता है। तो आंसर करेक्ट होगा क्वेश्चन का अकॉर्डिंग हमारे यहाँ पे ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रतिभाशाली बालक वह है जो अपने उत्पादन की मात्रा, दर और तथा गुणवत्ता में विशिष्ट होता है, यह कथन दिया गया है। ए टर्मन एवं ओडन द्वारा, बी है कैरल एवं टर्मिन्स द्वारा, सी ए आर डब्ल्यू टेलर द्वारा, डी ए उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन में कथन पूछा गया है, तो कथन देखते हैं एक बार और देखेंगे कि प्रतिभाशाली बालक वह है जो अपने उत्पादन की मात्रा, दर तथा गुणवत्ता में विशिष्टता विशिष्ट होता है। यह कथन किसने दिया है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है, यह किस मनोवैज्ञानिक के द्वारा दिया गया है। तो यह कथन दिया गया है आर डब्ल्यू टेलर द्वारा। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 की संस्तुतियों के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? क्वेश्चन नेगेटिव में पूछा गया है। ऑप्शन देखेंगे, विश्वविद्यालयों को राजनीति से मुक्त रखना ए है, बी है ज्ञान को बाहर जीवन से या बाहरी जीवन से जोड़ना, सी है राष्ट्र के प्रजातांत्रिक मूल्यों का सम्मान, डी है परीक्षाओं में लचीलापन। तो क्वेश्चन एक बार और देखेंगे। क्वेश्चन पूछा जा रहा कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा दो हज़ार पाँच अनुसार संस्तुतियों के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन पूछा गया या नेगेटिव में ऑप्शन पूछा गया है। तो CTET में भी इस प्रकार क्वेश्चन आते हैं, तो क्वेश्चन पहले बीकर पढ़ेंगे और उसके अकॉर्डिंग हम आंसर देंगे। तो उसके बात करते हैं यहाँ पे, तो जैसे कि पहले बात कर लेंगे हम यहाँ पे कि कौन कौन सी है यहाँ पे राष्ट्रीय परीक्षा की रूपरेखा 2005 के अनुसार। जैसे कि परीक्षा में लचीलापन होना चाहिए और राष्ट्र के प्रजातांत्रिक मूल्यों का सम्मान भी होना चाहिए और ज्ञान को बाहरी जीवन से जोड़ना, ये तीनों चीज क्या राष्ट्रीय परीक्षा रूपरेखा 2005 में कही गई है, जो कि विश्वविद्यालय को राजनीति से मुक्त रखना यह बात नहीं कही गई है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन देखते हैं पहले, फिर ऑप्शन देखेंगे। निम्नलिखित में से असत्य कथन है, कथन पूछा जा रहा है क्वेश्चन में। जैसे ए है व्यक्ति की वृद्धि एवं विकास की गति में निरंतरता रहती है, बी है बालक का विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है, सी है बालक का विकास वातावरण एवं वंशानुक्रम की परस्पर अंतःक्रिया का परिणाम होता है, डी है बालक का विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है। तो क्वेश्चन में कथन पूछा गया है, तो कथन की बात करते हैं हम लोग यहाँ पे, तो कथन यहाँ पे गलत हो जाएगा, जो कि बालक का विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है। कभी भी विशिष्ट से सामान्य नहीं होता है, सामान्य से विशिष्ट होता है, तो ये हमारा कथन गलत हो जाएगा। तो आंसर करेक्ट हो गया यहाँ पे हमारा बी। तो अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे।
वृद्धि एवं विकास के सिद्धांतों एवं उनके प्रतिपादकों का कौन सा युग्म असंगत है? ये भी क्वेश्चन नेगेटिव में पूछा गया है। असंगत का मतलब नेगेटिव ही होता है, नहीं है। बात करेंगे यहाँ पे ऑप्शन देखते हैं। ए है मनोलैंगिक विकास सिद्धांत फ्राइड, बी है संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत जीन पियाजे, सी है मनोसामाजिक विकास सिद्धांत स्किनर, डी है नैतिक विकास सिद्धांत कॉलर। तो इस क्वेश्चन पूछा गया कि वृद्धि एवं विकास के सिद्धांतों एवं उनके प्रतिपादकों में कौन सा युग्म असंगत है या सही नहीं है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा रहा है। तो उसके बात करते हैं यहाँ पे कि संज्ञान नहीं मनोसामाजिक विकास सिद्धांत है जो कि स्किनर जी ने नहीं दिया है, ये रक्षण जी ने दिया है, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विकास की किस आयु में बालक में लगभग सभी संवेग विकसित हो जाते हैं? ए है एक वर्ष तक, बी है दो वर्ष तक, सी है पांच वर्ष तक, डी है बारह वर्ष तक। तो क्वेश्चन पूछा गया कि विकास की किस आयु में बालक में लगभग सभी संवेग विकसित हो जाते हैं, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। तो उसके यहाँ पे दो वर्ष की आयु में बालक में लगभग सभी संवेग विकसित हो जाते हैं, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, लैमार्क ने वंशानुक्रम के किस नियम को अस्वीकार करते हुए लिखा है? व्यक्तियों द्वारा अपने जीवन में जो कुछ भी प्राप्त किया जाता है वह उनके द्वारा उत्पन्न किए जाने वाले व्यक्तियों को संक्रमित किया जाता है। ए है मेडल नियम, बी है समानता का नियम, सी है प्रत्यागमन का सिद्धांत, डी है अर्जित गुणों के संक्रमण का नियम। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा गया कि लैमार्क ने वंशानुक्रम के किस नियम को अस्वीकार करते हुए लिखा है कि व्यक्तियों द्वारा अपने जीवन में जो प्राप्त किया जाता है वह उनके द्वारा उत्पन्न किए जाने वाले व्यक्तियों को संक्रमित करता है, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो उसके बात करते हैं लैमार्क जी ने जो कि अर्जित गुणों के संक्रमण के नियम को अस्वीकार किया है, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी, माफ कीजिए डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम को प्रभावित करने वाला छात्र संबंधी कारक है। ए है छात्र का शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य, बी है छात्र की वृद्धि एवं रुचि, सी है छात्र की पारिवारिक स्थिति व स्मरण शक्ति, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा गया कि अधिगम को प्रभावित करने वाला छात्र संबंधी कारक क्या है, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। तो इसके बात करते हैं अभी कि छात्र का शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य अधिगम को प्रभावित करता है और छात्र की वृद्धि व रुचि भी अधिगम को प्रभावित करती है। छात्र की पारिवारिक स्थिति व स्मरण शक्ति भी अधिगम को प्रभावित करती है। तो ये सारे तीनों के तीनों इससे संबंधित कारक हो जाएंगे छात्र से। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ग्रहणशीलता की भावना बालक में किस आयु में सर्वाधिक होती है? ए है दो से छह वर्ष, बी है सात से आठ वर्ष, सी है आठ से बारह वर्ष, डी है ग्यारह से सोलह वर्ष। तो क्वेश्चन पूछा गया कि ग्रहणशीलता की भावना बालक में किस आयु में सर्वाधिक हो जाती है, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो उसके बात करते हैं, यह भावना, ग्रहणशीलता की भावना बालक में ग्यारह से सोलह वर्ष की आयु में सबसे ज्यादा या सर्वाधिक उत्पन्न हो जाती है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, थॉर्नडाइक ने अधिगम के कुल कितने नियम बताए हैं? ए है तीन, बी है पांच, सी है आठ, डी है छह। तो क्वेश्चन पूछा गया कि थॉर्नडाइक ने जो कि अधिगम के जो नियम बताए वो कुल, कुल कितने नियम बताए हैं, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो कि यहाँ पे थॉर्नडाइक जी ने जो आठ नियमों का वर्णन किया है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम के स्थानापन्नता सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। ए है टॉलमैन, बी है एडविन गुथरी, सी है हैगर्टी, डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अधिगम के स्थापन्नता का सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो उसकी बात करते हैं, यहाँ पे अधिगम के स्थापन्नता के प्रतिपादक हैं जो कि एडविन गुथरी। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, दोस्तों अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, वाले को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, चिंतन के विकास का उपाय क्या है? ए है शिक्षकों को बालकों के ज्ञान का विस्तार करना चाहिए क्योंकि ज्ञान चिंतन का मुख्य स्तंभ है। बी है शिक्षक को बालकों को तर्क, वाद विवाद, समस्या समाधान और चिंतन शक्ति को प्रयोग करने के अवसर देने चाहिए। सी है शिक्षक को बालकों को जिज्ञासु बनाए जाना चाहिए। डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि चिंतन के विकास का उपाय क्या है, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। तो उसके बात करते हैं, चिंतन के उपाय के लिए शिक्षकों को बालकों के लिए ज्ञान का विस्तार करना चाहिए क्योंकि ज्ञान चिंतन का मुख्य स्तंभ होता है और शिक्षकों को बालक को तर्क वितर्क, तर्क वाद विवाद, समस्या समाधान और चिंतन शक्ति को प्रयोग करने के अवसर ज्यादा से ज्यादा देने चाहिए और बालकों को जिज्ञासु बनाए रखना चाहिए या बनाना चाहिए। तो यहाँ पे आंसर करेक्ट हो जाएगा, चिंतन की उपाय के लिए सबसे बेस्ट हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी आंसर हो जाएगा डी आंसर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संवेगों की विभिन्नता या भिन्नता व्यक्तित्व के, के लिए समस्या होती है। ए है समायोजन, बी है विकास, सी है प्रत्यक्षीकरण, डी है प्रसूति। तो क्वेश्चन पूछा है कि संवेगों की विभिन्नता या भिन्नता व्यक्तित्व के लिए किसके लिए समस्या होती है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसकी बात करते हैं, यह समायोजन के लिए समस्या होती है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, थॉर्नडाइक ने व्यक्तित्व का वर्गीकरण किस आधार पर किया है? ए है सील गुण, बी है शारीरिक बनावट, सी है जीवन लक्ष्य एवं उनकी पूर्ति हेतु प्रयत्न, डी है कल्पना एवं विचार शक्ति। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि थॉर्नडाइक ने व्यक्तित्व का वर्गीकरण किस आधार पर किया है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे कि थॉर्नडाइक जी ने व्यक्तित्व का वर्गीकरण कल्पना एवं विचार शक्ति के आधार पर किया है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, बुद्धि और सृजनात्मकता में कैसा संबंध पाया गया है? ए है नकारात्मक, बी है सकारात्मक, डी है समांतर, सी है डी है। तो क्वेश्चन में बुद्धि और सृजनात्मकता में संबंध पूछा गया वो कैसा है, तो उसकी बात करते हैं यहाँ पे वो सकारात्मक संबंध हो जाएगा, तो आंसर करेक्ट है यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पियाजे के मतानुसार बौद्धिक विकास के संदर्भ में चार से सात वर्ष आयु की अवस्था निम्नलिखित में से किस स्तर को इंगित करती है? ए पूर्व संक्रियात्मक स्तर, बी औपचारिक संक्रियाओं का स्तर, सी अंत प्रज्ञात्मक चिंतन का स्तर, डी है संवेदी गतिशील स्तर। तो क्वेश्चन पूछा गया कि पियाजे के मतानुसार बौद्धिक विकास के संदर्भ में चार से आठ या छह वर्ष, माफ कीजिए, चार से सात वर्ष की आयु की अवस्था निम्नलिखित में से किस स्तर को इंगित करती है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो उसकी बात करते हैं, यह अवस्था पूर्व सक्रियात्मक स्तर को इंगित करती है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पियाजे के मतानुसार बौद्धिक सिद्धांत का बौद्धिक विकास का अंतिम चरण है। ए अमूर्त संक्रियाओं का स्तर, बी है औपचारिक संक्रियाओं का स्तर, बी है पूर्व सक्रियात्मक स्तर, डी है अंत प्रज्ञात्मक चिंतन या चिंता स्तर। तो क्वेश्चन पूछा गया कि पियाजे के मतानुसार बौद्धिक विकास का अंतिम चरण क्या है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसकी बात करती है औपचारिक संक्रियाओं का स्तर बौद्धिक विकास का अंतिम चरण है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को ज़्यादा से शेयर करें, लाइक करें दोस्तों के साथ में। अधिगम के फलस्वरूप व्यवहार में परिमार्जन उत्पन्न होता है। ए है परिपक्वता के फलस्वरूप, बी है प्रशिक्षण के फलस्वरूप, सी है ए तथा बी दोनों ही, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अधिगम के फलस्वरूप व्यवहार में परिमार्जन उत्पन्न किस प्रकार से होता है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जैसे कि परिपक्वता के फलस्वरूप और के फलस्वरूप, चूंकि आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा सी ए बी दोनों ही, सी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सृजनात्मकता में अनिवार्य रूप में निहित नहीं होती है? ए है उच्च मानसिक योग्यता, बी है नवीनता, सी है संश्लेषण, डी है ए बी तथा सी तीनों ही। तो क्वेश्चन पूछा गया है सृजनात्मकता में अनिवार्य रूप से निहित क्या नहीं होती है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो उसकी बात करते हैं यहाँ पे सृजनात्मकता में उच्च मानसिक योग्यता निहित नहीं होती है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अभियोग्यता में पाया जाता है ए है अंतर विभेद या भेद, बी है अंतर अंत अंतर, सी है यौन अंतर, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा गया कि अभियोग्यता में क्या पाया जाता है, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। तो इसकी बात करते हैं अभियोग्यता में अंतर विभेद, अंत अंतर, यौन अंतर, यहाँ पे आंसर करेक्ट हो जाएगा उपरोक्त सभी, डी आंसर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षण के अंतर्गत निम्नलिखित में से महत्वपूर्ण है। ए है अधिगम उद्देश्यों का निर्धारण, बी है शिक्षण युक्तियों का निर्धारण, सी है विषय वस्तु का निश्चयीकरण, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शिक्षण के अंतर्गत निम्नलिखित में से महत्वपूर्ण क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो उसके बात करती हैं अधिगम उद्देश्यों का निर्धारण करना और शिक्षण युक्तियों का निर्धारण करना, विषय वस्तु का निश्चयीकरण करना शिक्षण के अंतर्गत महत्वपूर्ण होता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा उपरोक्त सभी, डी आंसर। क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है, एडजस्ट करके यहाँ पे पहले क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मान लीजिए आप एक शिक्षक हैं और आपकी कक्षा में कुछ विद्यार्थी प्राय अनुपस्थित रहते हैं। एक शिक्षक होने के नाते या शिक्षक के नाते आप निम्नलिखित में से किस समाधान को अपनाएंगे, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ऑप्शन देखेंगे इसके, इन विद्यार्थियों के संबंध में आप प्रधानाचार्य को अवगत कराएंगे, बी है इन विद्यार्थियों के अभिभावक को सूचित करेंगे, सी है आप इस ओर ध्यान न देकर कक्षा शिक्षण पर ही ध्यान देंगे क्योंकि आपका कार्य कक्षा शिक्षण कराना है, डी है इन शिक्षार्थियों के अनुपस्थिति के कारणों की जानकारी करने हेतु क्रियात्मक शोध करेंगे। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा गया कि मान लीजिए अगर आप एक शिक्षक हैं और आपकी कक्षा में कुछ विद्यार्थी हैं जो कि प्राय अनुपस्थित रहते हैं और एक शिक्षक होने के नाते आप किस प्रकार की समाधान ढूंढेंगे या अपनाएंगे, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसके बात करते हैं यहाँ पे कि इस प्रकार से अगर विद्यार्थियों के अनुपस्थित होने के कारणों की जानकारी प्राप्त करेंगे और उनके क्रियात्मक शोध पर कार्य करेंगे या ये जानने की कोशिश करेंगे कि बच्चे आपकी क्लास में या विद्यालय में क्यों अनुपस्थित रह रहे हैं, तो उसके कारण का पता करेंगे, फिर उसका निदान करेंगे और उपचार करेंगे। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी, डी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक अध्यापक वह अनुभव करता है कि उसके विद्यार्थी उसके अध्यापन से संतुष्ट नहीं है। ऐसी परिस्थिति में शिक्षक को निम्नलिखित में से क्या अपनाना चाहिए? ए है विद्यार्थियों को परामर्श दें कि वे प्राइवेट ट्यूशन लगा लें। बी है प्रधान अध्यापक से प्रार्थना करें कि वह उसकी कक्षा बदल दे। सी है उसे स्वयं रिफ्रेशर कोर्स कराना चाहिए जिससे कि उसके अध्यापक कार्य में सुधार हो। डी है वह अन्यत्र नौकरी ढूंढ ले। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि एक अध्यापक यह अनुभव करता है कि उसके विद्यार्थी उसके अध्यापन से उसके अध्यापन से संतुष्ट नहीं है। ऐसी परिस्थिति या स्थिति में एक शिक्षक होने के नाते आप निम्नलिखित में से क्या उपाय अपनाएंगे, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं यहाँ पे कि ऐसी स्थिति में स्वयं कोर्स को रिफ्रेशर करेंगे और उससे उसके अध्यापक करने करेंगे। जैसे कि अगर हमें पता चल जाए कि हमारे अध्यापक अध्यापन से या हमारे पढ़ाने से बच्चे रुचि नहीं ले रहे या उसमें इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं, तो हमें यहाँ पे अपनी शिक्षण विधियों को दूसरे शिक्षणों को उनके अकॉर्डिंग यहाँ पे अपनाना होगा, जिससे कि वो रुचिपूर्ण हो और उसमें आनंद लें और ज़्यादा से ज़्यादा सीखें, या उनकी जो व्यक्तिगत विभिन्नता है उनको देखते हुए उनके अकॉर्डिंग हमें अध्यापन करें। तो यहाँ पे आंसर करेक्ट हो जाएगा सी। तो दोस्तों सेशन हमारा यहीं पे समाप्त होता है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। वीडियो को लाइक करें, जैसे शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।